ओम शांति। 7 अगस्त 2022 Avyakt बाप दादा के महावाक्य। रिवाइज तारीख है 18 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे। मुरली का सार है, बाप से स्नेह की निशानी, बाप समान बनना। आज बाप दादा बेहद के माता पिता के सामने सारा बेहद का परिवार है। सिर्फ यह सभा नहीं है, लेकिन चारों ओर के स्नेही सहयोगी बच्चों का छोटा सा ब्राह्मण परिवार, अति प्यारा और न्यारा परिवार, अलौकिक परिवार, चित्र में होते विचित्र अनोखा परिवार सामने है। बाप दादा अमृत वेले से भी, बाप दादा अमृत वेले से सभी बच्चों के स्नेह की मिलन मनाने की, वरदान लेने की मीठी मीठी रूहरियान सुन रहे थे। सभी के मन में स्नेह की भावना और समान बनने की श्रेष्ठ कामना, यही उमंग उत्साह चारों ओर देखा। आज के दिन मेजॉरिटी बच्चों के सामने नंबर वन श्रेष्ठ आत्मा ब्रह्मा माता पिता इमर्ज रूप में था। सभी के दिल में आज विशेष प्यार के सागर बाप दादा का प्रेम स्वरूप प्रत्यक्ष रूप में नयनों में के सम-, सामने रहा। चारों ओर के सर्व बच्चों के स्नेह के दिल के गीत बाप दादा ने सुने। स्नेह के रिटर्न में वरदाता बाप बच्चों को यही वरदान दे रहे हैं, सदा हर समय एक हर एक आत्मा से हर परिस्थिति में स्नेही मूर्त भव। कभी भी अपना स्नेही मूर्त, स्नेह की सीरत, स्नेही व्यवहार, स्नेह के संपर्क संबंधों को छोड़ना मत, भूलना मत। चाहे कोई व्यक्ति, चाहे प्रकृति, चाहे माया, कैसा भी विकराल रूप ज्वाला रूप धारण कर सामने आए, लेकिन विकराल ज्वाला रूप को सदा स्नेह के शीतलता द्वारा परिवर्तन करते रहना। इस नए वर्ष में विशेष स्नेह लेना, स्नेह देना है। स्नेह की दृष्टि, स्नेह की वृत्ति, स्नेहमयी कृति द्वारा स्नेही सृष्टि बनानी है। कोई स्नेह नहीं भी दे, लेकिन आप मास्टर स्नेह स्वरूप आत्मा दाता बन रूहानी स्नेह देते चलो। आज की जीव आत्माएं स्नेह अर्थात सच्चे प्यार की प्यासी है। स्नेह की एक घड़ी अर्थात एक बूंद की प्यासी है। सिवाय सच्चे स्नेह के कारण परेशान हो भटक रहे हैं, सच्चे रूहानी स्नेह को ढूंढ रहे हैं। ऐसी प्यासी आत्माओं को सहारा देने वाले आप मास्टर ज्ञान सागर हो। अपने आप से पूछो, आप सभी आत्माओं को ब्राह्मण परिवार में परिवर्तन करने का, आकर्षित करने का विशेष आधार क्या रहा? यही सच्चा प्यार, माता पिता का प्यार, रूहानी परिवार का प्यार। इस प्यार की प्राप्ति ने परिवर्तन किया। ज्ञान तो पीछे समझते हो, लेकिन पहला आकर्षण सच्चा निस्वार्थ पारिवारिक प्यार, यही फाउंडेशन रहा ना।
इससे भी, इससे ही सभी आए ना। विश्व में अरब खरब पति बहुत है, लेकिन परमात्मा सच्चे प्यार के भिखारी है। क्यों? अरब खरब से ये प्यार नहीं मिलता। साइंस वालों ने देखो कितने भी अल्पकाल के सुख के साधन विश्व को दिए हैं, लेकिन जितने बड़े वैज्ञानिक हैं उतना ही और कुछ खोज कर रहे और कुछ खोज करे, इस खोज में ही खोए हुए हैं। संतुष्टता की अनुभूति नहीं है और कुछ करे और कुछ करे, इसमें ही समय गंवाया देते हैं। उन्हों का संसार ही खोज करना है, उन्हों का संसार ही खोज करना हो गया है। आप जैसे स्नेह संपन्न जीवन की अनुभूति नहीं है। नेता देखो अपनी कुर्सी संभालने में ही लगे हुए हैं, कल क्या होगा इस चिंता में लगे हुए हैं। और आप ब्राह्मण सदा परमात्मा प्यार के झूले में झूलते हो। कल का फिक्र नहीं है, न कल का फिक्र है, न कल का, न कल का फिक्र है, न काल का फिक्र है। क्यों? क्योंकि जानते हो जो हो रहा है वह भी अच्छा है और जो होना है वह और अच्छा, इसलिए अच्छा अच्छा कहते अच्छा बन गए हो। ब्राह्मण जीवन अर्थात बुराई को विदाई देना और सदा सब अच्छे ते अच्छे है इसकी बधाइयाँ मनाना। ऐसा किया है या अभी विदाई दे रहे हैं? जो जैसे पुराने वर्ष को विदाई दी, नए वर्ष के लिए बधाइयाँ दी ना, बधाई के कार्ड बहुत आए हैं ना, बहुत बच्चों के बधाई के कार्ड तथा पत्र आए हैं। बाप दादा कहते हैं जैसे नए वर्ष में कार्ड भेजे और संकल्प किया तो संगम युग पर तो हर सेकंड नया है ना। संगम युग के हर सेकंड की बधाई के कार्ड नहीं भेजना, कार्ड संभालना मुश्किल हो जाता है, लेकिन कार्ड की बजाय रिकॉर्ड रखना कि हर सेकंड नया अनुभव किया, हर नए सेकंड नया उमंग उत्साह अनुभव किया, हर सेकंड अपने में नवीनता अर्थात दिव्यता विशेषता के अनुभव की, उसकी बधाइयाँ देते हैं। आप ब्राह्मण आत्माओं की सबसे बड़े ते बड़ी सेरेमनी हर समय कौन सी है? सेरेमनी अर्थात खुशी का समय या खुशी का दिन। सेरेमनी में सबसे बड़ी ते बड़ी मिलन मनाने की होती है। सेरेमनी में सबसे बड़ी बात मिलन मनाने की होती है ना। मिलन मनाना ही खुशी मनाना है। आप सबका परमात्मा मिलन, श्रेष्ठ आत्माओं का मिलन हर समय होता है ना, तो हर समय सेरेमनी हुई ना। नाचो गाओ और खाओ, यही सेरेमनी होती है। ब्रह्मा बाप के भंडारे से खाते हो, इसलिए सदा ब्रह्मा भोजन खाते हो। कोई प्रवृत्ति वाले अपनी कमाई से नहीं खाते हैं। सेंटर वाले की सेंटर की भंडारी से नहीं खाते, लेकिन ब्रह्मा बाप के भंडारे से, शिव बाप की भंडारी से खाते हैं। न मेरी प्रवृत्ति न मेरा सेंटर है। प्रवृत्ति में हो तो भी ट्रस्टी हो, बाप की श्रीमत प्रमाण निमित्त बने हुए हो, और सेंटर पर हो तो भी बाप के सेंटर है ना कि मेरे, इसलिए सदा शिव बाप की भंडारी है, ब्रह्मा बाप का भंडारा है। इस मूर्ति से भंडारी, भंडारी भी भरपूर है, इस मूर्ति से भंडारी भी भरपूर रहेगी तो भंडारा भी भरपूर रहेगा। मेरापन लाया तो भंडारा व भंडारी में बरकत नहीं होगी। किसी भी कार्य में अगर कोई प्रकार की खोट अथवा कमी होती है तो इसका कारण बाप की बजाय मेरेपन की खोट है। इसलिए खोट होती है, खोट शब्द की कमी को भी, खोट शब्द कमी को भी कहा जाता है और खोट शब्द अशुद्धि मिक्स को भी कहा जाता है। जैसे सोने में खोट माने खाद पड़ जाती है ना, लेकिन ब्राह्मण जीवन तो हर सेकंड शिरोमणि मनाने की बधाइयाँ, बधाइयों की है, समझा। वैसे आज के दिन आप सभी आवाज़ से परे जाते हो और बाप दादा, बाप दादा जो आवाज़ से परे है उनको आवाज़ में लाते हो। ये प्रैक्टिस बहुत अच्छी है। अभी अभी आवाज़ में हो, चाहे डिस्कस कर रहे हो, चाहे वातावरण में भी संकल्प किया, आवाज़ से परे हो जाए तो सेकंड में आवाज़ से न्यारे फरिश्ता स्थिति में टिक जाओ। अभी अभी कर्मयोगी, अभी अभी फरिश्ता, अर्थात आवाज़ से परे अव्यक्त स्थिति। यह नहीं तो वातावरण बहुत आवाज़ का है, इसलिए आवाज़ से परे होने में टाइम चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि लास्ट समय चारों ओर व्यक्तियों का, प्रकृति का हलचल और आवाज़ होगा, चिल्लाने का, हिलाने का, यही वायुमंडल होगा। ऐसे समय पर ही एक सेकंड में अव्यक्त फरिश्ता सो निराकारी अशरीरी आत्मा हूँ, यह अभ्यास ही विजय बनाएगा। यह स्मृति सिमरन अर्थात विजय माला में लाएगी। इसलिए यह अभ्यास अभी से अति आवश्यक है। इसको कहते हैं प्रकृतिजीत मायाजीत। मालिक बन चाहे तो मुख का साज बजाए, चाहे तो कानों द्वारा सुने, अगर नहीं चाहे तो सेकंड में फुल स्टॉप, आधा स्टॉप भी नहीं, फुल स्टॉप। यही है ब्रह्मा बाप के समान बनना। स्नेह की निशानी है समान बनना। हर एक कहते हैं मेरा स्नेह ज़्यादा है, कोई से भी पूछेंगे किसका स्नेह ब्रह्मा बाप से ज़्यादा है तो सभी यही कहेंगे कि मेरा। तो जैसे स्नेह में समझते हो मेरा स्नेह ज़्यादा है, ऐसे समान बनने में भी तीव्र पुरुषार्थ करो कि मैं नंबर वन, नंबर वन के साथ युगल दाने के साथ दाना मालों में पिरायो जाऊँ। इसको कहते हैं स्नेह का रिटर्न दिया। स्नेह में मधुबन में भागने में तो होशियार होना।
सभी जल्दी जल्दी भागकर पहुंच गए हो ना। जैसे ये प्रत्यक्ष स्वरूप दिखाया, ऐसे समान बनने का प्रत्यक्ष स्वरूप दिखाओ। स्थान छोटा है और दिल बड़ी है, इसलिए उलहना नहीं देना कि जगह नहीं मिली। जब दिल बड़ी है तो प्यार में कोई भी तकलीफ तकलीफ नहीं, तकलीफ नहीं लगती है। बाप दादा को बच्चे की तकलीफ भी देखी नहीं जाती है। हाँ, योग लगा तो स्थान तैयार हो जाएगा। अच्छा, चारों ओर के देश विदेश के स्नेह में समाये हुए श्रेष्ठ आत्माओं के बहुत बहुत संकल्प द्वारा, पत्रों द्वारा, संदेशों द्वारा इस स्मृति दिवस का, इस स्मृति दिवस पर नव वर्ष की याद प्यार बाप दादा को मिली। सबके दिल के मीठे मीठे साज बाप दादा ने सुने। रिटर्न में बाप दादा भी सभी बच्चों को मीठे मीठे प्यारे प्यारे बच्चे का याद प्यार दे रहे हैं। उड़े रहो, उड़ रहे हो और तीव्र गति से उड़ते रहो। माया के खेल खिलाड़ी बन देखते चलो। प्रकृति की परिस्थितियाँ मास्टर सर्वशक्तिवान बन खेल खेल में पार करते चलो। बाप का हाथ और दिव्य बुद्धि योग रूपी साथ सदा अनुभव कर समर्थ बन सदा पास विथ ऑनर बनते चलो। सदा स्नेहमूर्त भवो के वरदान को स्मृति स्वरूप में याद रख। ऐसे सर्व स्नेह मूर्तियों को सदा मास्टर दाता आत्माओं को माता पिता का शक्ति संपन्न याद प्यार और नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते। दादियों से बाप के साथ का वर्षा है ही विशेष पावर। इस पावर द्वारा सर्व कार्य सहज आगे बढ़ते जा रहे हैं। सभी समीप के साथी है ना, साथ रहे और साथ चलेंगे और साथ ही राज्य करेंगे। संगम पर भी समीप, निराकारी दुनिया में भी समीप और राजधानी में भी समीप। जन्मते ही समीपता का वरदान मिला। सभी समीपता के वरदानी है, ऐसा अनुभव होता है ना। साथ का अनुभव होना यही समीपता की निशानी है। अलग होना मुश्किल है, साथ रहना स्वतः ही है। समीपता के संगठन के समीप है। राज्य सिंहासन लेंगे ना, सिंहासन पर भी जीत प्राप्त करेंगे ना। जैसे अभी दिल पर जीत है, दिल को जीता फिर नंबरवार विश्व के राज्य सिंहासन पर जीत होगी। ऐसे विजय है ना। आप लोगों के उमंग उत्साह को देख सभी उमंग उत्साह में चल रहे हैं और सदा चलते रहेंगे। बच्चे बाप की कमाल गाते हैं और बाप बच्चों की कमाल गाते हैं। आप कहते हो वाह बाबा वाह, और बाबा कहते वाह बच्चे वाह। अच्छा, फिर पार्टियों से अव्यक्त बापदादा की मुलाकात है। हम सभी पूज्य और पूर्वज आत्माएं हैं, इतना नशा रहता है। आप सभी सृष्टि रूपी वृक्षों को, वृक्ष की जड़ में बैठे हो ना। आदि पिता के बच्चे आदि रतन हो, तो इस वृक्ष के तना भी आप हो। जो भी डाल डालियाँ निकलती है वह बीज के वे बाद तना से ही निकलती है। तो सबसे आदि धर्म की आप आत्माएं हो और सभी पीछे निकलते हैं, इसलिए पूर्वज हो। तो आप फाउंडेशन हो। जितना फाउंडेशन पक्का होता है उतनी रचना भी पक्की होती है। तो इतना अटेंशन अपने ऊपर रखना है। पूर्वज अर्थात तना होने के कारण डायरेक्शन बीच से कनेक्शन है। आप फलक से कह सकते हो कि हम डायरेक्ट परमात्मा द्वारा रचे हुए हैं। दुनिया वाले से पूछो कि किसने रचा, तो सभी सुनाई सुनी सुनाई कह देंगे कि भगवान ने रचा, लेकिन कहने मात्र है और आप डायरेक्ट परमात्मा की रचना हो। आजकल के ब्राह्मण भी कहते हैं कि हम ब्रह्मा के बच्चे हैं, लेकिन ब्रह्मा के बच्चे प्रैक्टिकल में आप हो। तो यह खुशी है कि हम डायरेक्ट रचना है। कोई महान आत्मा धर्म आत्मा की रचना नहीं, डायरेक्ट परम आत्मा की रचना है। तो डायरेक्ट में कितना शक्ति है, तो डायरेक्ट में कितनी शक्ति है। दुनिया वाले ढूंढ रहे हैं कि कोई वेश में भगवान आ जाएगा और आप कहते मिल गया, तो कितनी खुशी है। तो इतनी खुशी रहती है कि आपको देख करके और भी खुश हो जाए, क्योंकि खुश रहने वाले का चेहरा सदा ही खुशनुमा होगा ना। अच्छा, ग्लोबल हॉस्पिटल के भाई बहनों के प्रति, हॉस्पिटल में कोई दुखी आता है तो सुख हो, हो जाता है ना। हॉस्पिटल में कोई दुखी आता है तो खुश हो जाता है ना। ऐसा वातावरण खुशी का है जो कोई भी आए दुख भूल जाए, क्योंकि वातावरण बनता है व्यक्ति के वाइब्रेशन से। कोई दुखी आत्माओं का संगठन हो तो वहाँ का वातावरण भी दुख का होगा। वहाँ कोई हंसता भी आएगा तो चुप हो जाएगा, और कोई खुश रहने वाले व्यक्तियों का संगठन हो, खुशी का संगठन हो, तो कैसे भी दुखी आत्माएं आएंगी तो बदल जाएगी, प्रभाव जरूर पड़ता है। तो एवर हैप्पी हॉस्पिटल है ना, सिर्फ हेल्दी नहीं हैप्पी भी, सब मुस्कुराते रहेंगे, हंसते रहेंगे, तो आधी दवाई हो जाएगी। आधी दवाई खुशी है तो दवाइयों का भी खर्चा बच जाएगा ना। पेशेंट भी खुश हो जाएंगे कि कम खर्च में निरोगी बन गए, और हॉस्पिटल का खर्चा भी कम हो जाएगा। डॉक्टर्स को टाइम भी कम देना पड़ेगा। जैसे साकार में देखा, ब्रह्मा बाप ने आगे आते थे तो क्या अनुभव सुनाते थे, बहुत बातें लेकर आते थे, लेकिन बाप के आगे आने से उन बातों का हल अंदर ही अंदर हो जाता था। यह अनुभव सुने हैं ना। ऐसे आप डॉक्टर्स के सामने कोई भी आए तो आते ही आधी बीमारी वही ठीक हो जाए। सभी डॉक्टर ऐसे हो ना, जैसे बाप अलौकिक है तो बाप के बच-, बच्चे जो कार्य के निमित्त है वो भी सब अलौकिक हो गए ना। आप सभी की अलौकिक जीवन है या साधारण जीवन है? जितना जितना तपस्या में आगे बढ़ते जाएंगे उतना आपके वाइब्रेशन बहुत तीव्र गति से काम करेंगे। अच्छा, कम खर्चा बालानशीन वाली हॉस्पिटल होनी चाहिए। टाइम भी कम खर्च हो और स्थूल धन भी कम खर्च हो, और बालानशीन नाम बड़ा और खर्चा कम, तो ऐसे अलौकिक सेवाधारी होना। फाउंडेशन अच्छा डाला है, हॉस्पिटल लगती है व योग भवन लगता है। ऐसा आवाज़ होगा कि यह हॉस्पिटल नहीं लेकिन योग केंद्र है, हैप्पी हाउस है। ऐसे लौकिक में भी हैप्पी हाउस बनाते हैं। जो भी अंदर जाएगा हंसता ही रहेगा, लेकिन यह मन की मुस्कुराहट है, वो होता है थोड़े समय के लिए और यह है सदा काल के लिए। अच्छा, सदा हर्षित मूड में रहो, कुछ भी हो जाए अपनी मूड नहीं ऑफ करना। कोई गाली भी दे, इंसल्ट भी करे, लेकिन आप सदा हर्षित रहना। अच्छा, ओम शांति। फिर आज का वरदान है, समर्पण भाव से सेवा करते सफलता प्राप्त करने वाले सच्चे सेवाधारी भव। सच्चे सेवाधारी वह है जो समर्पण भाव से सेवा करते हैं। सेवा में जरा भी मेरापन का भाव न हो, जहाँ मेरापन है वह सफलता नहीं। जब कोई यह समझ लेते कि यह मेरा काम है, मेरा विचार है, मेरी फर्ज अदाई है, तो यह मेरापन आना अर्थात मोह उत्पन्न होना। लेकिन कहा भी रहते सदा स्मृति रहे कि मैं निमित्त हूँ, यह मेरा घर नहीं लेकिन सेवा स्थान है, तो समर्पण भाव से निर्माण और नष्ट मोहाबंद सफलता को प्राप्त कर लेंगे। स्लोगन है, सदा अपने सोमान की सीट पर रहो तो सर्वशक्तियाँ आर्डर मानती रहेगी। सदा अपने सोमान की सीट पर रहो तो सर्वशक्तियाँ आर्डर मानती रहेगी। अच्छा, ओम शांति शांति शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। Thank you Baba, thank you.